नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया वॉइस का खास प्रोग्राम AajKaAkhbar। आज के अखबार में हम चर्चा करेंगे अखबारों की मेन खबरों की। क्या हैं सुर्खियां, क्या हैं विशेष खबरें जिन्हें आपको भी जानना चाहिए रोज की तरह। और सबसे बड़ी खबर तो आपको बता दें कि अपने देश में राष्ट्रपति का चुनाव होना है और ऐसे में चुनाव को लेकर के लगातार अटकलें लगाई जा रही थी, कयासबाजी चल रही थी कि आखिर निर्वाचन आयोग चुनावों की तारीखों का ऐलान कब करेगा। और दूसरी बात, सबसे बड़ा बात, बड़ी कयास ये थी कि किन किन नामों पर चर्चा करेगी भारतीय जनता पार्टी, विपक्ष की तरफ से कौन सामने आएगा। तो इन सारी जो कयास लगाए जा रहे थे, हालांकि अभी कयासबाजी चल रही है, एक कयास पर विराम लग गया है, पूर्ण विराम लगा दिया है। तारीखों का ऐलान हो चुका है, चुनाव आयोग ने तारीखों का ऐलान कर दिया है और सोलहवें राष्ट्रपति के लिए तारीख का ऐलान हुआ है। उनतीस जून को नॉमिनेशन और 28 जुलाई को मतदान, माफ कीजिए 18 जुलाई को, 18 जुलाई को मतदान और 21 जुलाई को नतीजे आएंगे। यानी हम ये कह सकते हैं कि 21 जुलाई को नए राष्ट्रपति के तौर पर हम देख सकते हैं, जो भी जीत करके आएगा। और 25 तारीख को, 25 जुलाई को नए राष्ट्रपति के रूप में जो भी विजय होगा वो पद संभालेगा, क्योंकि 24 जुलाई तक जो है वो कार्यकाल है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का, और ऐसे में 25 जुलाई को नए राष्ट्रपति का शपथ ग्रहण होना है। राष्ट्रपति चुनाव के लिए दरअसल आपको बता दें कि मतदान की प्रक्रिया, इसमें राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य मतदान करते हैं। इसके साथ विधानसभा के प्रत्याशी भी, विधानसभा के सदस्य भी इस चुनाव में मतदान करते हैं और विधान परिषद के सदस्य इस मतदान से दूर रहते हैं, उनको मतदान करने का अधिकार नहीं है। दरअसल जो जनता के द्वारा चुने जाते हैं सदस्य, उन सदस्यों को इसमें मतदान करने का अधिकार है। दूसरी बात कि लोकसभा या राज्यसभा में जो नॉमिनेट सदस्य होते हैं, नॉमिनेट इन द सेंस कि राष्ट्रपति उनको निर्वाचित करते हैं, उनको भी इस चुनाव में मतदान करने की इजाजत नहीं होती है, वो भी इसमें मतदान नहीं कर पाएंगे। राष्ट्रपति चुनाव में जो ये मतदान होते हैं, दरअसल इसका भी एक अलग फॉर्मूला है। इसमें ये जरूरी नहीं है कि जिस मान लीजिए कि दो कैंडिडेट राष्ट्रपति पद के लिए हैं, तो उसमें ये जरूरी नहीं है कि किसी को ज्यादा लोगों ने मतदान किया तो वे विजय हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें दरअसल वोट की वैल्यूएशन होती है।
जिसकी वैल्यूएशन ज़्यादा होगी वो विजयी होगा। वैल्यूएशन भी होती है, वो प्रत्येक राज्यों के विधायकों की वैल्यूएशन वो अलग होती है, उसका भी एक कैलकुलेशन हो, उसकी एक जो है उस हिसाब से उसको कैलकुलेट किया जाता है। सांसदों का जो बताया गया कल कि उनका जो वोट का वैल्यूएशन है वो 700 बताया गया, 700 पॉइंट, और विधायकों का वैल्यूएशन राज्य वाइज निकाला जाता है। उसमें क्या होता है कि जिस राज्य की जितनी संख्या होती है उसमें विधायक यानी कि राज्य के विधानसभा के सदस्यों को उससे डिवाइड कर देते हैं राज्य की जनसंख्या से का, और उसके बाद जो संख्या बचती है उसमें फिर एक हजार का एक हजार से डिवाइड करते हैं उस संख्या को। जो वैल्यूएशन आती है वो उस राज्य के विधानसभा सदस्य की मत का वैल्यू होता है। और इसमें भी एक शर्त है, यदि 500 से अधिक है उसकी वैल्यू आती है तो उसमें एक जोड़ दिया जाता है। तो इस हिसाब से प्रत्येक राज्यों की वैल्यूएशन निकाली जाती है। और जब ये मतदान होगा तो मतदान में वैल्यूएशन के हिसाब से जिस कैंडिडेट को ज्यादा वैल्यू मिलेगी वो विजयी होगा। दूसरी बात, इस मतदान में जो भी सदस्य मतदान करेंगे उनको एक विशेष इंक वाला पेन दिया जाएगा, निर्वाचन आयोग की तरफ से ये कहा गया है। और अगर किसी दूसरे कलम से, किसी दूसरे पेन से वो मतदान करता है तो उसका मत निरस्त माना जाएगा। तीसरी बात, दरअसल इस मतदान में ये कहा गया है कि वन टू थ्री, इसमें भी एक ऑप्शन होता है कि यदि आप मान लीजिए आप सदस्य हैं विधानसभा के या लोकसभा के, जब आप मतदान कर रहे होते हैं तो आपके पास चॉइस होती है, कहते हैं ना कि ये पहली पसंद, दूसरी पसंद, तीसरी पसंद, तो इसमें भी आपकी पसंद होती है, पहली पसंद, दूसरी पसंद और तीसरी पसंद आपको बतानी होती है। इसमें आपको तीन पसंद बतानी है और संख्या के आधार पर बतानी है, एक दो तीन। यदि आप इसको शब्दों में अंकित करते हैं तो आपका मत निरस्त माना जाएगा। और चौथी सबसे बड़ी बात, यदि आपने अपनी पहली पसंद नहीं बताई, दूसरे और तीसरी बता दी, तब भी आपका मत निरस्त हो जाएगा। तो ये तमाम सारी चीजें हैं जिनको बहुत ही ध्यान देने की जरूरत होती है इन सदस्यों को। थोड़ी सी चूक, थोड़ी सी लापरवाही करने से भी आपका मत निरस्त हो सकता है, यानी वो सदस्य जो मतदान करेंगे उनका मत निरस्त हो सकता है। और अब इसका थोड़ा सा गणित समझ लेते हैं कि आखिर राष्ट्रपति के चुनाव को लेकर के, क्योंकि बीच में ये भी खबरें आई कि कांग्रेस की तरफ से कहा जा रहा है कि वो हो सकता है कि अपने कैंडिडेट का यानी राष्ट्रपति उम्मीदवार के लिए कोई सामने कैंडिडेट ही ना लाए, भारतीय जनता पार्टी केवल लेकर के आए और ऐसे में जो है सारे दल एक साथ सामने आ सकते हैं। तो ऐसा, लेकिन कांग्रेस के कुछ नेताओं की तरफ से खंडन किया गया कि ऐसा नहीं है, हम सारे दलों के साथ बैठक करेंगे और बैठक करने के बाद जो निर्णय होगा उस पर अमल करेंगे। तो सात सौ सड़सठ सांसद हैं, 540 लोकसभा में और 227 राज्यसभा में, और टोटल विधायक जो है वो 4033 विधायक हैं देश भर में, यानी 4033 विधायक, 540 लोकसभा के सांसद, 227 राज्यसभा के सांसद, इन लोगों को ही चुनना है, राष्ट्रपति को मतदान मत डालना है। हर सांसद के वोट का वेटेज 700 है, यानी कुल वेटेज तीन लाख तेरह हजार छह सौ हुआ। सांसद का वेटेज निर्धारित है 700। विधायकों के वोट का वेटेज राज्य की आबादी हुई, वही देखिए जो मैंने अभी बताया, विधायकों का वोट का वेटेज राज्य की आबादी और कुल विधायकों की संख्या से तय होता है। यूपी में प्रति विधायक 208 और सिक्किम में सिर्फ 7 है, यानी वही डिवाइडेशन और उसके बाद उसके हजार से भी डिवाइड करते हैं, उसके बाद जो आता है वो। तो उत्तर प्रदेश में ये हिसाब से निकाला गया है, दैनिक भास्कर ने लिखा है कि 208 है उत्तर प्रदेश के विधायकों की वैल्यू और सिक्किम में सिर्फ 7 है। सिक्किम में सोचिए कितना बहुत ही कम है, तो उत्तर प्रदेश के विधायकों की वैल्यू मुझे लगता है सबसे ज्यादा है। और कुल 4033 विधायकों का वेटेज जिसमें बताया गया है पांच लाख तैतीस हजार दो सौ इकतीस। इस तरह चुनाव के लिए कुल वेटेज दस लाख अस्सी हजार एक सौ इकतीस होता है, यानी दस लाख अस्सी हजार एक सौ इकतीस वेटेज में यह निर्धारित होगा कि ज्यादा वेटेज किसको मिल रहा है। अगर दो कैंडिडेट सामने आते हैं, तीन जो भी कैंडिडेट सामने आते हैं, उनके जीतने के लिए पचास फीसदी यानी पांच लाख चालीस हजार पैंसठ से ज्यादा वेटेज चाहिए। जो सदस्य हैं मतदान क्या करते हैं उससे मतलब नहीं है, वेटेज आपके मत की वैल्यू कितनी है, कितना भारी है आपका मत, मत उस पर है। एनडीए के 448 सांसदों व एक हजार सात सौ सैंतीस विधायकों का वेटेज पांच लाख बत्तीस हजार एक सौ उनतालीस है, यानी थोड़ा सा कम पड़ रहा है एनडीए का। 7,926 वेटेज की और जरूरत होगी। जोड़ तोड़ गुणा गणित भाग ये सब कर लिया जाता, जानते ही आप सारे हर जगह। तो ये तो राष्ट्रपति का चुनाव है। तो राज्यसभा सांसदों के आंकड़े 9 जून तक के हैं और 10 जून के 16 सीटों के नतीजे के बाद इस गणित में बदलाव होगा। अच्छा, एक बात और है यहाँ पर जोड़ दी गई है, 9 जून तक के ये आंकड़े हैं, 10 जून को 16 सीटों के नतीजों में बदलाव हो जाएगा, तो उसका अलग है। तो ये चीजें हैं राष्ट्रपति को चुनाव को लेकर के ये माना जा रहा है। जिस तरीके से देखिए तमाम सारे कयास लगाए जा रहे थे, अब 18 जुलाई को मतदान होगा, 21 जुलाई को रिजल्ट आ जाएंगे और 25 जुलाई को शपथ ले लिया जाएगा। अच्छा, दूसरी बात सबसे बड़ी खबर है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि शिक्षा और सेहत के साथ समझौता बर्दाश्त नहीं, समझौता नहीं कर सकते। शिक्षा का स्तर देखते हैं कि हमारे देश में कितना दयनीय है। स्वास्थ्य भी हमारे देश में बहुत अच्छी व्यवस्था नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ने दरअसल कहा है कि मेडिकल शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा स्नातकोत्तर यानी नीट और पीजी के जो 2021 के अखिल भारतीय कोटा में दाखिले के लिए स्ट्रे दौर की काउंसिल की एक सीमा है। शिक्षा लोगों की सेहत से समझौता नहीं कर सकते। कोर्ट ने इस संबंध में दाखिल याचिका पर शुक्रवार तक फैसला सुरक्षित रखा है। ये एक बहुत बड़ी बात है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है शिक्षा और स्वास्थ्य को लेकर के ठोस कदम उठाए जाने चाहिए और उठाए भी जाने चाहिए। राज्य सरकारों की तरफ से, केंद्र सरकारों की तरफ से तमाम सारी बातें कही जाती हैं और 1400 सीटों पर फिर अदालत ने सवाल उठाए हैं। देश को डॉक्टरों की ज़रूरत है कहा गया है और अक्सर ये देखने को मिलता है कि अभी आप जिस तरीके से पेंडेमिक जो हालात पैदा हुए थे अभी कोरोना को लेकर के, आपने देखा कि दर दर लोग भटक रहे थे, ऑक्सीजन के लिए भटक रहे थे, स्वास्थ्य सुविधाएं मिल नहीं रही थी। और उसके अलावा भी आप चले जाइए देहात क्षेत्रों में, रूरल एरिया में चले जाइए आप, तो वहाँ पर देखने को मिलेगा किस तरीके से डॉक्टरों का अभाव है और लोग दर दर भटकने को मजबूर हैं। C S C P S C जो होती है वहाँ पर तमाम सारी सुविधाओं का अभाव देखने को मिलता है। तो आज के अखबार में फिलहाल इतना ही और मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।